नमस्ते बच्चों बच्चों लंबी वीडियो है यह यह वीडियो अराम से पूरा देखना एक एक चीज मैंने बताया है और यह बहुत लंबा आपको बोरिंग लग रहा है आपको कुछ specific देखना है तो आप चैनल पे जाके वहां की प्लेलिस से वहां पर वीडियो देख सकत में मैं बताता रहूंगों कि counseling होता क्या है और process क्या है वो आप देखी लोगे पीछे सबसे पहले तो आप क्या करो कि किसी भी ब्राउजर पर जाओ फोन पर फोन पर खोलो कंप्यूटर पर या कंप्यूटर पर खोल लो वहां पर आपको सर्च करना है ए ए सौरी ए आई देखेंगे तो देखेंगे सबसे पहला जो लिंक आएगा सबकी website सबके ब्राउजर पर ज्यादा तरके ब्राउजर पर सबसे पहला लिंक होगा पर मैं फिर भी बता जाता हूं कि website का नाम है pesa.ncog.gov.in यह जो लिंक है यह लिंक आपके स्कोर कार्ड में भी दे रखा है आपने जब स्कोर कार्ड निकाला होगा अपना रिजल्ट निकाला होगा तो उसके PDF के नीचे तरफ में देखेंगा यह website दे रखें कि यहाँ पर से आपको counseling करना है मैंने देखें इसको open कर दि registration registration for the candidates for round one would commence shortly याने कि अभी तक वो जो हमारा counseling है वो start नहीं हुआ है जैसे start होगा मैं update तुरंत दे दूँगा अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूं तो तो start नहीं हो सकता है जब आप इसी वीडियो को देख रहे हैं उस ताइम पर counseling हो चुका हो start हो चुका हो आज 15 मार्च कर दिन है तो आज तो start नहीं हुआ है इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेजे ताकि आप updated रहे पाएंगे देखिए बच्चे का exam हो चुका है counseling बहुत ज़रूरी है बहुत बच्चों का selection हो रहा होता है admission मिल सकता था लेकिन वो फिर भी खराब हो जाता उनका क्योंकि उन last year या उससे पहले एक दू साल से start हुआ है उससे पहले counseling का process नहीं होता था बच्चे अपना इंटरेंस exam देते थे फिर उनको स्कूल के साइड से उनको सिर्फ एक ही स्कूल पे admission का वह भर सकते थे तो जैसे आपने फॉर्म भरा होगा सेनिक स्कूल का तो आपने मालों सेनिक medical के लिए आप medical दिखा दो और medical में आप select हो जाता है तो वह बोलते कि documents verify करा लेजिए लेकिन अब क्या होता था इससे कि कोई भी बच्चा सिर्फ एक ही स्कूल पे apply कर पाता था तो हो सकता था उसके marks के basis पे उसको दूसरे स्कूल मिल जाते सैनिक स्कूल लेकिन क्योंकि कि बच्चे को ज्यादा options मिल नहीं पारे थे तो कम marks वाले बच्चे को हो सकता था मिल जाते थे स्कूल और ज्यादा माक्स वाला पीछे रहे जाता था इसलिए सरकार ने और सैनिक स्कूल साइटी ने क्या किया कि हम counseling का process कराएंगे जैसे बहुत बढ़ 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 डालते हो बच्चों के choices कि भई मेरे को यह सैनिक स्कूल चाहिए और आपको लगता है कि सेकेंड नंबर पर मेरे को यह चाहिए थर्ड पर यह चाहिए ऐसे करकर करके आप 10 चूज कर लेते हो कि मेरे को इन सैनिक स्कूल में से कोई साभी मिल चलेगा लेकिन फर्स पारिटी पर रखोगे chances है कि वह ही मिले अगर वह नहीं मिला आपकी रहेंग खराब है तो second choice मिल सकता है इससे बच्चे को कोई नहीं तो सैनिक स्कूल मिलने की chances बढ़ जाती है यहां पर दिखिए अब बात करते हैं हम लोग counseling process का counseling process में दो सीन बन रहे हैं एक तो counseling schedule देखने हैं अप पहले आपन counseling schedule देख लेते हैं counseling schedule के बारे में आप देखो के तो यहां पर लिखा हुआ है कोई भी dates नहीं दी गई हैं बहुत बार लोगों को confusion हो रहा था क्योंकि जो पहले SOP release किया था Ministry of Defense ने उस SOP में उन्होंने date दिये हुए थे कि 14 मार्च से वो लोग release कर देंगे मतलब अब e-counseling शुरू कर देंगे बट वो नहीं हो रहा है शुरू इसलिए देखिए यहां पर website के अंदर पर कोई भी डेटा एवलेबल नहीं लिखा हुआ है तो अभी फिलाल registration नहीं शुरू हुए हैं आपके e-counseling के लिए डरने की बात नहीं है 15 मार्च को मैं वीडियो बना रहा हूं तो हो सकता है आगे डेट पर यह चींज हो जाए डेटा बट यहां पर हमने क्या देखा e-counseling का schedule देखा दूसरा जो एसपेक्ट था वो था लिस्ट ऑफ डॉकुमेंट्स का बचो लिस्ट ऑफ डॉकुमेंट्स पर मैं एक separate वीडियो और अच्छे से बना दूँगा कुछ हफतों बाद जब admissions की टाइम आएंगे बट अभी मैं आप लोगों को overall सिर्फ यह बताना चाहूंगा कि आप लोग यह जो डॉकुमेंट्स हैं डॉकुमेंट्स की ववस्था करना शुरू कर दीजे क्योंकि last moment पर डॉकुमेंट्स करने जाईए गए कठा तो बहुत ज़्यादा problem हो जाएगा तो अभी के अभी देखिए इसमें ना कितने टोटल डॉकुमेंट्स 14 डॉकुमेंट्स के बारे में दिया हुआ है इसमें से हो सकता है सारे डॉकुमेंट्स आपको नहीं चाहिए होंगे आपके category और आपकी जो condition उसके basis पे कम बहुत तेजी से आपन देखेंगे बहुत डीटेल्स बनी जाएंगे इसमें format वगएरा दे रखा है किस format में आपको डॉकुमेंट्स लाना है तो उसके लिए PDF बना रखा है इन्होंने form जो भरने आपको वह form का भी PDF वह form आप डाउनलोड करके उसको ऐसे फिल आप करके जम अंडर्टेकिंग तो इसमें तो कुछ नहीं है इसमें पेज रहेगा जिसमें checklist है कि कौन कौन से documents आपके पास है उसको टिक करना रहेगा यहां पर मैं आपको खोल के दिखा देता हूं कि अच्छा यह अभी रिलोड नहीं हो पा रहा है खुल जा खुल जा खुल जा खुल जा चुल जा अभी तो यह नहीं खुल रहा है आप लोग आराम से इस पर देख सकते हैं इसले मतलब इस पर कोई चैसा कोई हाई साइन्स नहीं है कि मैं आपको नहीं बताओं हो ता आप करनी पाऊगे तेकंड देखिए मेडिकल फिटनेस रिपोर्ट है तो आपके फिटनेस रिपोर्ट एक आपको बनवाना पड़ेगा और किस फॉर्मेट में बनवान है वो फॉर्मेट यहां पर दिया हुआ है कैसे जा सकते हैं जो डॉक्तर क्या करेगा वह आपकी बच्चे का चेक करेगा और वह फिर फॉर्मेट वगएरा भरेगा कि भाई हां मैंने चेक कर लिया इसके आखे ठीक है इसके यह ठीक है और फिर वह सील लगाके साइन करके आपको देगा डैट विल बिकम और मेडिकल फिट इसको सब्सक्राइब कराना है इसमें भी कोई सब्सक्राइब बहुत जखाइन और यहां पर इंगर आपढरखेगी से बिलॉंक करते हैं तो आपके लिए अगर आप नहीं करते हैं इसकी ज़ürü आ पडीगी यह जो भी defense वाले हैं उनके लिए मैं बता दूँ कि आपको सिर्फ इसका format डाउनलोड करना है और अपने officer से sign वगरा कराके यह चीज़ें जमा करनी है नेक्स्ट है income certificate issued by the competent authority यह बहुत important है सबके लिए जरूरी है आप किसी भी category से belong करते हैं आपको यह आपको जमा करना पड़ेगा इसके लिए बता रखा है कि आप तस्यलदार से करवा सकते हैं या फिर आप किसी और से भी करा सकते हैं आपको बस करना क्या है यहने का मतलब कि 1 अपरेल 2023 लास्ट यह एक अपरेल के बाद का जो आपको डेटा है कि भीया इस साल हमने कितना कमाया था थार्निंग उसके लिए आपको एक इंकम सेटिफिकट बनाना पड़ेगा फॉर्मेट दिया हुआ है यहां पर यहां पर दिखिए बगल में जो आपका डाउनलोड है इस फॉर्मेट को डाउनलोड करिए और इसके बाद आप क्या करिए उसको तशील में को और फिर से क्लिक करके देखता हूँ अगर यह उपन हो जाए तो अभी उपन तो हो नहीं दिखिए यहां पर दिया हुआ है कि अरे क्या होगे फिर कि अ हम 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 चलो अब भी तो मैं इसको अभी हटा देता हूं आप आराम से देख पाओगे डोंट वरी आप लोगों का खुल जाएगा आप पता नहीं सामाओ खुल नहीं रहा है यहां पर देखिए आपको यह इस format डाउनलोड करना है और इस format को लेके जाना है फिल करना है इस format में जो भी डेटा है और उसको जाके आपको तसिलदार को देना है और उसको verify करवाना है कि आपकी income जितनी लिखी आपने उतनी सत्य है जैसे आप मालों साल के 10 लाग कमा रहे हो तो 10 लाग आपको बताना पड़ेगा ममी पापा दोनों के income बताना पड़ेगा अगर दोनों के हैं तो और अगर सिर्फ एक ही earning करता है तो एक ही का बताना पड़ेगा टोटल कितना उनके लिए हैं जिनके पास category का certificate है या तो आप ST, SC या OBC हो OBC में दो टाइप के होते हैं एक NCL होते हैं non creamy layer और CL होत इसके particular format में आपको fill up करना है और उसकी signature करा के आप लोगों को जो भी concerned authority है तसिल्दार वगरा है उनसे आप sign करा के इसको जमा कर सकते हो उसके बाद देखेगा next जो है वो है provisional admission letter from ISAC 2024 यह आपको अभी नहीं मिला है यह तब मिलेगा जब आपको counseling successful हो जाएगा जब आपको नहीं मिला है तो अभी उसके लिए टेंशन मत लीजे यह जब counseling होगा तब मिलेगा admit card आपको ले जाना पड़ेगा admit card अगर आपको नहीं भी आपका गुम गया admit card तो आप same website पर जहां सापने scorecard निकाला था न वहीं पर admit card का भी option आएगा वहां से admit card आप निकाल सकते हो scorecard भ government issue ID prove देना है उसमें तो आप कोई साथ भी दे सकते हो आधार card बगर दे सकते हो अगर नहीं बना हुआ है तो कोई और सी ID देदो school की ID तो थोड़ा school की ID में भी photo ID होनी चाहिए उसको थोड़ा कम importance दिया जाता है बट अधार card है उसके लाब और कोई आपको मिल जाए तो आप अपना identity card हाला कि school का ऐसा नहीं कि आप school का ID काड़ दोगे तो लोग मना कर देंगे पर अधार card है तो इस सब्सक्राइब पर देखें next क्या आता है देखो आप बोर हो रहे होगे तो में को पता है कि इस लॉंग वीडियो आप हो सकता है आपका थक गए होगे बट प्लीज एंड तक देखें क्योंकि भी अच्चे की सेलेक्शन की बात है lifetime life की बात है तो इस वेरी इंपोर्टन ठीक है अब देखो नेक्स में आपको दिया हुआ है कि प्रूफ बट बर्त यानि कि आपको बर्द सर्टिफिकट जमा कराना है वह आप अपने हॉस्पिटल से निकलवाए बी होगा और भी तक हाई हो उसके बाद डॉमिसाइल सर्टिपिकट याने कि आपका जो निवास प्रमान पतर है यानि मिल जाएगा कि किस ऑफिसर के पास जाना है कहां पर कैसे करना है ठीक है अगला आता है आपका 13 नंबर पर याद रखेगा कि डॉमिसायल चर्टिफिकेट में जो स्टेट लिखा है उसी स्टेट का होम स्टेट कोटा मिलेगा आपको जैसे माली जी सहने कि इसको लंभीकापू में हिस्सेदारी मिलेगी आदरवाइस आपको 28 में गिना जाएगा यानि कि आप अधर स्टेट को अगर आपका किसी और स्टेट कोड़ा में तो फिर आता है थर्टीन नंबर फोटोग्राफ वो तो फोटोग्राफ का कोई दिक्कत है नहीं वह आप अपना फोटोग्राफ यह उनके लिए जिनके बच्चे अडॉप्टेड हैं जिनके बच्चे खुद के नहीं उन्होंने अडॉप्शन लिया था अधर्वाइस यह आप इग्नूर कर सकते हैं यहां पर एक ध्यान देने वाली बात है कि यह जो डॉकुमेंट्स हैं यह आपको ओरीजिनल के साथ सा फोटो कॉपी ले जाना दोनों ठीक है केंडिडेट्स आर ऑल्सो रिक्वाइड तो ब्रिंग ओरीजिनल डॉकुमेंट्स अलोंग विद वन सेल्फ सेट अफ सेल्फ अटेश्टेड हाड कॉपी दिस डॉकुमेंट्स तू एलॉटेड स्कूल में आप वेरिफिकेशन के जा कहां पर दाला था मैं हां देए नेक्स्ट में काउंसलिंग प्रोसेस के बाद स्कूल इंफर्मिशन की बात आती है इस्कूल इंफर्मिशन में आप देखिएगा तो चार चीज़ें आपको दिख रही है ना एक है सीट मैट्रिक्स एक है स्कूल इंफर्मिशन एक है स्कूल वीडियो ये बना रहा हूं ताकि भाई सब जिस भी इंसान को पूरा डीटेल जानना था उसके लिए ये वीडियो है आपको अगर लग रहे कि हाँ इसकी मजबूरी नहीं तो आप स्किप कर सकते हो अगर आप देख पाऊगे तो पुरा देखो क्योंकि मैं यहां पर बहुत मज़ेदार बात बताने वाला हूं देखिए सबसे पहले जब आप काउंसलिंग करने जा रहे हैं याद रखेगा काउंसलिंग में कोई डेटा गड़बर मत करेगा सोच समझ के भरि हैं कि दिखिए एक स्कूल में कितने सीट्स खाली हैं अभी तो सारी स्वाह जैसी सिर्ट ना शुरू होगी करना मत hyvin बहुते मिलत जाएगा जिसके रहं आई उसको सबसे पहले दिया देगा च्रेंट फिर रेंक्तृ वाले को दिया जाएगा जैसे जैसे वाले आपकी रहं 100 आपको 100 नमबर पर आपको मौका मिलेगा तो आपका जो भी आपने form भरा होगा counseling में उसको read किया जाएगा automatic system read करेगा उसको और फिर वो seat आपको दे देगा तो जब तक seat मिल रहा है उस process में कई सारे seat भर जाएंगे कई सारे seat इसी वीडियो के अंदर में end way मैं कर दूंगा लेकिन फिलाल भी देखिए कि कि दो टाइप सेने के स्कूल से हैं कोशिश करिएगा कि सेने के स्कूल में selection हो जाए new सेने के स्कूल थोड़े नए हैं और थोड़े mixed हैं तो उसमें प्रॉपर वो जो डिसिप्लिन है और वो जो ऑथोरिटी मिलती है सेने के स्कूल वाली वह नहीं मिल पाती है बाकि अगर नीचे यह आपका पूरा का पूरा यह खुल गया अब देखिए यहां पर सीट मैट्रिक्स में आपको बता रखा है कि कितने कितनी सीट्स खाली है अभी क्योंकि अभी देखिए सारी सारे खाली है क्योंकि अभी आपका कॉंसलिंग शुरू हुआ नहीं है ठीक है इसको मैं थोड़ा से चोटा कर देता हूं ताक कि यह एडजस्ट हो जाए यहां पर तो सीट मैट्रिक्स में क्यों बोलता हूं देखने के लिए जैसे मैं अंभी का पूर से पढ़ा हूं 36 गड़ से तो मैं वहां का दिखाता हूं आपको दिखिए बॉइस के लिए क्या है एसका मतलब यह नहीं कि जनरल के लिए रिजर्विशन है अन्रेजर्व में अगले में जाओ अगले टॉपिक में तो अगला आपका था स्कूल इंफर्मेशन इसकूल इंफर्मेशन पर देखी हर एक स्कूल के डीटेल्स दिए हुए है बहुत अच्छा डीटेल्स दे रखा है यह भी आप वेबसाइट के अंदर चेक कर सकते हैं सारा वेबसाइट दे रखा है सारे नंबर कॉंटेक्ट नंबर है कोई सारी इमेल आड़ी है कई पार ऐसा होता है पार को फोन करके पूस्ते हैं कि सरसेनिक स्कूल क और गॉर कॉंट्ट ड्रकास दो हुकर चीँए अपर चेक कर सकते हैं यहां पर मुस्य दरबात क्या हैं forty largo ये सबसोरे सब्से पहले यहां पर यह वित तेबेंटी थी स्कूल के नाम दिये हुए हैं तो टोटल हमारे पास हैं 33 सैनिक स्कूल पुराने वाले और 73 टोटल दिख रहें इसमें यानि कि 40 जो नए सैनिक स्कूल से हैं जो पार्ट्नरशिप में बने हैं या तो स्टेट गवर्मेंट के साथ पार्ट शिप करके यह में साने सब्सक्राइब हम यहां जिसमें बच्चा स्कूल जाता है फिर घर आता है उसको वह रुकना नहीं पड़ता है करेक्ट उसके बाद अगला जो तीसरे नंबर का जो डिटेल है वो है स्कूल वाइस कट ऑफ इस पर आप जाईएगा तो इसमें कोई साभी सैनिक स्कूल आप सेलेक्ट करके कट ऑफ पता उनको पसंद नहीं है स्कूल तो वो कैंसल कर दिया फर्स्ट राउंड तो सीट खाली हो गया तो सेकेंड राउंड बनेगा उन खाली सीट के लिए तो राउंड कुछ है तो अभी राउंड दिखनी रहा option क्योंकि अभी तो counseling स्टार्ट नहीं हुई है जैसे स्टार्ट होग मैं मैं जैसे अम्मीका पूर्च हूँ उसके और मैं खुछ 36 गड़का ही हूं तो मैंने हो में सर्ज कर दूँगा देखो अभी बोल रहा है प्लीज सेलेक्ट राउंड क्योंकि राउंड तो भी आया नहीं स्टार्ट वा नहीं counseling जैसी होगा आपको पूरा का पूरा cut-off मिल सब्सक्राइब कर रहा है तो मेरे को बहुत फोन आ रहे थे कि सर कट-off कितना जाएगा सर में जंडरल हों में ओभी सी उस्कूल में अपलाई कर रहा हूं तो भाई साब कट-off होता है हर साल चेंज होता है कुछ नहीं बोल सकते हैं वह आप यहां पर से website पर चेक कर सकते हो ज में फ्रोवाइड कर देगा मुझे की कौन-कॉन से इसकूल में अधर इस्टेट की में ज। सेनिक्स्ट सेनिक्सकु अंभिकापुर में 28 अधर स्टेट की सीट है तो वो में को ये बता देगा यहाँ पर तो अगर आपको वह चेक करना है तो वह भी आप चेक कर सकते हैं जैसे देखो मैंने सर्च किया इस पर अमिकापुर का आपको यहां पर सारा डेटा मिल जाएगा लास्ट इस वीडियो का end करने से पहले बतादू मैं कि यह notices में दो चीजे दिये हैं एक है latest instruction जिसमें भी instruction नहीं दिया है वो कब देखा जब counseling शुरू होगा तो update होता रहेगा वो instruction हर दिन यह अभी यह करना भी वो करना भी वो करना ठीक है और लास्ट यह है guidelines SOP SOP मतलब होता है standard operating procedure यह है आपका PDF यह जो main PDF इसमें बहुत सारा data दिया हुआ है इसको आप बैटके पढ़ोगे तो आपको पूरा का पूरा knowledge मिल जाएगा कोई भी doubt है हाला कि देखो सारा चीश तो मैं वीडियो के अंदर ही बनाके डाल दे रह लेकि documents की list कैसा document लाना है और इसी वाले PDF के अंदर ही दिया हुआ था कि आपकी counseling अभी शुरू हो जानी थी लेकिन इस PDF के हिसाब से counseling शुरू नहीं हुआ है क्योंकि थोड़ा सैनिक स्कूल वाले हर साला सही करते हैं थोड़ा लेट करते हैं पता नहीं क्यों मतलब सैनिक स् स्कूल बहुत अच्छा है मैं खुद सैनिक स्कूल अंभीकापुर से पढ़ा हूं आप अपने बच्चे को भेच चकते हो discipline के अलावा इतनी सारी चीज़े सीखने को मिलती है अब बताओ कौन स्कूल में आपको horse riding सीखने को मिलेगा अब आप बोलो कि कोई बड़े-बड़ सानी स्कूल की बात तो मैं नहीं बोल रहा पर एक आम स्कूल में जहां की फीस मिनिममम डेड़ लाग दो लाग साल की है और उसमें सारा वो लोग देते हैं क्लोधिंग से लेकर सारा जो भी खर्चा वह मतलब बच्चे के लिए आपने दो लाग जमा कर दिये खतम साल भर आ आपको सारा मैंने All India Sanic School Admission Counseling के बारे में आपको मैंने बता दिया एक है AI SSAC के बारे में कोई भी डाउट है इसके लावा तो आप मेरे comment section पर comment करिए पूछिए अगर वहाँ पर आपको reply नहीं मिलता है मैं कर देता हूं से comment पर हमें से reply कर देता हूं पर अगर नहीं भी मिलत और मैं आप लोगों की सेवा के लिए यहां पर खड़ा हूं एक्जाम हो चुके हैं तो मेरे पास भी हलका फूल का टाइम मिल जाता है आप लोगों की help करने का मैं आप लोगों को कोशिश करूंगा मैं आप से कोई फीस नहीं मांग रहा आपकी help करने का मैं बस इतना request कर र सब्सक्राइब कर लीजें कि सारे अपडेट यहीं पर आएंगे बाकि अगर अच्छा कॉंटेंट लग रहा है तो वीडियो को लाइप कर दीजेगा शेयर कर दीजेगा चलिए धन्यवाद जैहिंद टाटा बाई बाई